Hello Libra, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके सामने रीडिंग लेके आई हूँ और हम देखेंगे कि अगस्त मंथ आपका कैसे रहने वाला। चलिए शुरू करते हैं। Cards please guide Libra. King of Wands, Six of Pentacles, the World, Six, Nine of Cups, Queen of Cups, High Priestess, Judgment. क्या बात है, कोई गुड न्यूज़ सुनने को मिल सकती है, शायद आप इस चीज़ का वेट कर रहे थे, ठीक है। यहाँ मैं देख रही हूँ आप खुद को पहचान रहे हो, आप खुद मतलब निखर के बाहर आ रहे हो, ठीक है। आप में से काफ़ी लोग सेल्फ लव करने वाले हैं, खुद पे ध्यान देने वाले हैं, खुद के अंदर जो अच्छाइयाँ हैं, ट्रेजर है जो मनी, ठीक है, मतलब लाइक आपके अंदर ये खासियत, ट्रेजर वही है आपके अंदर का, उसको पहचान रहे हैं, स्पिरिचुअल कनेक्ट हो रहे हैं, सोल कनेक्शन मतलब अपने आप से सोल कनेक्ट कर रहे हैं, मतलब आपके बॉडी मतलब आपका आपके सोल से कनेक्ट हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे दिख रहा है कि यूनिवर्स से भी कनेक्शन हो रहा है, ठीक है। थर्ड आई ओपन हो रही है, आप गाइडेंस दे सकते हो, लोगों की मदद कर सकते हो, जो काम करोगे, जो भी करोगे वो आपको पलट के मिलेगा, अच्छा बुरा, ठीक है। मेहनत कर रहे हो तो उसका फल मिल रहा है, कोई गुड न्यूज़ है, दर्द में थे हीलिंग होने वाली है, अच्छा महसूस करोगे। किसी एरीज लियो सैजिटेरियस से डील कर सकते हो, स्पेशली लियो से। लियो मतलब यहाँ पे मुझे दिख रहा है शेर बनने वाले हो आप, ठीक है। ये जो कार्ड आया है ना, मुझे यहाँ पे यही बता रहा है, जो है ना सब आप हो, ठीक है। ये कार्ड सिर्फ आपके चारों ओर घूम रहा है, ये, ये जो मैसेजेस है सिर्फ आपके चारों ओर घूम रहे हैं, ठीक है। अच्छी न्यूज़, कोई हेल्थ इशू थी तो हीलिंग, कोई मेंटल इशू था तो हीलिंग, हाई प्रीस्टेस खुद से जुड़ना, अपने करियर पे फोकस रहना, इंट्यूटिव होना, क्वीन ऑफ कप्स खुद से प्यार करना, सेल्फ लव करना, अपने इमोशंस को कंट्रोल करना, नाइन ऑफ कप्स यहाँ पे खुशियाँ, मटेरियलिस्टिक चीज़ें, कोई विश फुलफिलमेंट एंड खुद के अंदर जो ट्रेजर है उसको पहचानना, द वर्ल्ड, खुद के बाहर आना, खुद को खुल के एक्सप्रेस करना, खुद को अच्छी तरीके से रिप्रेजेंट करना यहाँ पे, और दूसरों की मदद करते हुए भी नज़र आ रहे हो यहाँ पे, और जो करोगे वो वापस लौट के आने वाला है। शेर बनते हुए दिखाई दे रहे हो मुझे, शेर, ठीक है। क्या बात है, नाइस कार्ड। ये खुद को जान लेना, ये, ये जो है ना, ये ब्लेसिंग है, ये ब्लेसिंग है, ठीक है। इसको क्लेम करना, इसको क्लेम करना, कुछ और बनोगे, मतलब यार ये कुछ और ही है, मतलब ये एक मिरेकल है किसी के लिए कि उसकी लाइफ में इतने बदलाव आ रहे हैं, ठीक है। और हर इंसान चाहता है कि ऐसा कुछ हो, मैं भी चाहती हूँ, ठीक है। ये बहुत खूबसूरत है, ये जो भी है ना, ये मैजिक है।
खुद से प्यार करना, होप। ओ my God, ये मेरे जैसे ही मैंने होप का गाना होप देखा तो एक गाना चला था, there is a hope to waiting in the dark ना, there is a hope to waiting for you in the dark, beautiful just the way you are, right. देखो वेटिंग पीरियड है, अगर आपको लग रहा है कि किसी चीज़ के लिए आपको वेट कराया जा रहा है, कोई चीज़ के लिए आपको वेट करना पड़ रहा है तो करो, होप है, जो चाह रहे वो मिलेगा ज़रूर, ठीक है। दूसरा, हो सकता है आप कोई कॉन्फ्लिक्ट या कोई डिफीट ऐसा हो कि ये फेस करो, किसी से कोई झगड़ा हो जाए, आप रास्ता भटक रहे हो, इसलिए ईश्वर कभी-कभी आपको रास्ते में से हटा देता है, ठीक है। वो चीज़ नहीं देता जो आप चाहते हो, आपको ऐसा लगता है कि मैं हार गया, ये है वो है, पर नहीं, आपके लिए गाइडेंस है, ठीक है। आपके लिए कहा जा रहा है ये, ये अभी वेट करो, वो चीज़ आपके लिए है, थोड़ा पेशेंस रखो, ज़रूरी है डिवाइन टाइम पे भरोसा रखो, क्योंकि चीज़ें अपने समय पे होती, उससे पहले को करने की कोशिश करोगे चीज़ें ख़राब हो जाएगी। पर्सनल एक्सपीरियंस, ठीक है। <laughs> चीज़ें ख़राब हो जाती हैं, छोड़ दो, अपने आप होगा, कभी-कभी सरेंडर कर दो और होप रखो कि सब सही होगा, एक होप होनी चाहिए यहाँ पर, ठीक है। आपके अंदर एक बहुत बड़ा बदलाव हो रहा है, जब भी ये बदलाव आता है ना, जो बताया मैंने ये मिरेकल है, मैजिक है, इसे होने में भी समय लगता है। उस समय पे हमें क्या करना होता है, भरोसा रखना होता है, ठीक है, और होप रखना होता है चीज़ें सही होंगी, ठीक। और कभी भी कॉन्फ्लिक्ट होने से, किसी से झगड़ा या फिर कभी आप गलत साबित हो सकते हो, कभी आप फेल हो सकते हो, उससे घबराना नहीं है। ये तभी होता है जब हम लोग गलत राह पे होते हैं, हम रास्ता भटक जाते हैं, हमें सही रास्ता नहीं दिखता। तो यहाँ कैंडल की ऊर्जा देख रहे हो ना, कैंडल भी है यहाँ पर, ये आपको रास्ता दिखाता है। आप गलत चल रहे होते हो तो आप गिरते हो, ठीक है। और गिरना कभी-कभी ज़रूरी भी होता है, नहीं तो कभी-कभी इतना आपका सर ऊँचा हो जाता है ना कि आप कुछ देख नहीं पाते, जो चीज़ें आपको देखनी भी चाहिए ना नॉर्मल लाइफ में, आप वो भी नहीं दिखती है। तो कभी-कभी गिरना भी ज़रूरी है कि आप चीज़ों को देख पाओ, रियलिटी को देखो, लाइफ की रियलिटी को, ठीक है। हर चीज़ मिल जाएगी ज़िंदगी में ना तो, तो पता नहीं आप कहाँ हवा में होगे, ठीक है। तो कभी ज़मीन पे क्या हो रहा है वो नहीं देख पाओगे, गिरना भी ज़रूरी होता है, ठीक। वेट कर लो भाई, पता है पेशेंस इतना नहीं है लोगों में आजकल, बट यार वेट कर लो, कुछ अच्छा है आपके लिए, ठीक है। होप मत खोना, देख लो खुद ही आया है गाइडेंस आपके लिए, यूनिवर्स ने भेजा है कि होप मत खोना, मिलेगा ज़रूर, वेट कर लो, बस पेशेंस रख लो। इनडिसीजन नहीं समझ में आ रहा क्या करे, वेट करो, वेट, ठीक है। ये करना वो करना क्या करना, Storm warning, first chakra, oh my God, एक गलती करोगे आप, देखना डेफिनेटली गलती करोगे, क्योंकि आप कह रहे वेट करो, लेकिन आपसे रुका नहीं जाएगा। आपसे क्यों कहा जा रहा है रुकने को पता है? क्योंकि ये तूफान आ सकता है, ठीक है। आपसे कहा जा रहा है जहाँ हो वहीं रहो, तूफान आने वाला है, लेकिन हम क्यों सुनेंगे? <laughs> लग रहा है कि ऐसा कुछ गड़बड़ होने वाला है। देखो यहीं पे खुद को रोक लो, और चुप तब थोड़ा शांत हो जाओ और वेट करो। हो सकता है आपको डिसीजन लेने में भी प्रॉब्लम हो कि मुझे क्या करना मेरे लिए ज़रूरी होगा। बस इस समय पे ना अपने ईगो को हावी मत होने देना, कुछ भी हो जाए अपने ईगो को हावी मत होने देना, नहीं तो चीज़ें गड़बड़ हो सकती है, ये तूफान आपके लाइफ में आ सकता है, ठीक है। डिसीजन लेना है तो काम, हो सकता है आप जो करने जाओ उसमें आप धोखा खाओ, उसमें आप गिरो, डिसीजन ऐसा कुछ लो, ठीक है, जल्दबाजी में, क्योंकि आपको वेट करने को कहा जाए, मे बी शायद आप वेट ना करें, ठीक। वेट करना आपके लिए ज़रूरी। ये कहानी आपके सामने खुद खोल के पूरी रख दी गई है, अब आपको इसमें समझदार बनने की ज़रूरत है, ठीक है। आइए देखते हैं। कंपैशन, थोड़ा सा kind, polite, clarity, okay, justice वाला कार्ड है तो फिलहाल ऑफरिंग्स। मुझे ऐसा दिख रहा है, देखिए, गलत जगह जाने से अच्छा है थोड़ा सा वेट कर लेना। दूसरा, शायद आपको जो चीज़ें नहीं अभी दिख रही है, नहीं समझ में आ रहा कि क्या करना चाहिए, नहीं डिसीजन ले पा रहे हैं, नहीं दिख रहा है, आंधी के उस पार क्या है मुझे नहीं पता उस तूफान के, बट मैं इतना कहूँगी कि यार आपको क्लैरिटी मिल जाएगी, थोड़ा सा रुक जाओ, वेट कर लो, वो क्लैरिटी है, वो जस्टिस है जो चाहते हो ना, मुझे जस्टिस चाहिए, मेरे साथ ये हुआ है, मुझे जस्टिस चाहिए, मिलेगा। लेकिन आप कुछ गलत करो उससे पहले कि थोड़ा विश्वास करो ईश्वर पे, वो जस्टिस है, वो क्लैरिटी है जो आप चाहते हो लाइफ में, मुझे क्या चाहिए, क्या करना है, ठीक है। दूसरा, मुझे ऐसा लग रहा है यार, अगर आप चाहते हो, आप जैसे कोई पर्सन है आपको नहीं पसंद, ठीक है, लेकिन आपको अब क्या करें, काम तो निकलवाना है, अपना काम तो करवाना है, तो थोड़ा सा तो मस्का लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा ऑफरिंग्स देनी पड़ेगी, थोड़ी सी हेल्प करनी पड़ेगी उनकी, वाहवाही, उनकी तारीफ़ करनी पड़ेगी आपको, लेकिन क्या कर सकते हैं, यही दुनिया है, ठीक है। तो थोड़ा सा करना पड़ेगा, लड़ के, झगड़ के, गुस्सा करके या कुछ ऐसे करके कोई यहाँ पे हल नहीं मिलने वाला। काम रह के होशियारी से जितना काम लोगे आपके लिए उतना अच्छा है। काइंडनेस अपनी ज़रूर शो करिए लोगों के प्रति, जो कि सबको काइंडनेस की ज़रूरत है। आपको लग रहा है ये बड़ा बनता है, अपने आप को समझता क्या है, ठीक है, उसको भी काइंडनेस की बहुत ज़रूरत है। बेचारे अपने को क्या ही समझ रहा है, ठीक है, कुछ नहीं है वो, ठीक। ऐसे तो कुछ नहीं है भगवान के सामने तो कोई भाई कुछ नहीं है यार, हम लोग सब तुच्छ हैं सही में। बट यार एज अ इंडिविजुअल आप बहुत कुछ कर सकते हो जो अपने पावर से अंगत, अपने अवगत नहीं होते, ठीक है। फ़िलहाल अगर जो अपने आप को बहुत ज़्यादा अहंकारी महान समझ रहा है तब तो भाई उसको काइंडनेस की ज़रूरत है, ठीक है। तो उससे ये मत कहो कि पता नहीं कौन है, क्या समझता, बहुत काइंडनेस की ज़रूरत है उसको, तो और काइंडनेस की ज़रूरत है, ठीक है। उसको बस गले लगा लो, वो भर रो भर देगा, ठीक है, वैसा इंसान है वो।
तो यहाँ पे काइंडनेस की सबको ज़रूरत है, अपने काइंडनेस को हमेशा आगे रखना, ठीक है। डिसीजन नहीं ले पा रहे हो कोई बात नहीं, सरेंडर टू द गॉड करो, ठीक। और चूँकि स्ट्रॉम है तो आ सकता है और वो हिला के भी आपको जा सकता है। देखो जब तूफ़ान आता है ना ज़िंदगी में, सबके आता है, तूफ़ान आता है ना, वो आपको हिला के इसलिए जाता है क्योंकि आप कहीं गलत जा रहे हो, कुछ, अ, मतलब या आप सोच गलत रहे हो, गलत डायरेक्शन में जा रहे हो, ठीक है। तो हिला देता है इसलिए कि बस संभल जाओ, होश में आ जाओ, होश में आ जाओ, ठीक है, इसलिए आता है। तो इससे घबराना नहीं है कभी भी आपको। आइए देख लेते हैं आपके लिए क्या मैसेजेस हैं यहाँ पर। Bluff, oh principle, decision, oh my god, कुछ तो बहुत बड़ा डिसीजन आप लेने वाले हो, आपको समझ नहीं आ रहा। पर मैं इतना बता दूं कि कुछ लोग ऐसे होंगे जो आपको, आपको कुछ ऐसे बताने की कोशिश करेंगे, पता है ऐसा होता है वैसा होता है, आपको कंफ्यूज करेंगे, कुछ और बताने की कोशिश करेंगे, आपको मैं कह सकती हूँ कि पता नहीं क्या ही, पर आपको सही रास्ता तो नहीं दिखा रहे। सही रास्ता आपको आपकी जो कैंडल देखी थी ना यहाँ पे, ये जो कैंडल है ना, यही दिखाएगा। बाकी आपको पता नहीं लोग क्या-क्या बताने की कोशिश करेंगे आपको, मतलब आप सोचो कि मेरे आसपास के लोग मुझे कुछ बता दे या गाइड कर दे, मुझे समझ में नहीं आ रहा, डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, तो वो पता नहीं आपको क्या-क्या बताएंगे और शायद आप, आप एक सही डिसीजन ना ले पाओ उस चक्कर में, ठीक है। या तो आप अंधेरे में रखा जा रहा है आपको, मतलब कोई कुछ बता रहा है पर आपको वो, वो, वो पूरी तरीके से सच नहीं है, ठीक है। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। दोनों प्रिंसिपल्स यहाँ पे मैं देख रही हूँ कि आपके जो बिलीफ है आप उसमें आपको मतलब वो रहेंगे, मतलब मैं ये समझता हूँ तो मैं ये मानता हूँ, मैं ये सोचता हूँ तो मैं ये सोचता हूँ, ठीक है। ये मुझे ऐसा दिख रहा है। पर न्यू बिलीफ्स भी आपके बन सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। आ, आपको लगता है कि नहीं यार ये मेरा यही मार्क है, इससे नीचे मैं नहीं जा सकता, मतलब मैं यही इतना ही कर सकता हूँ किसी के लिए, तो मतलब आप उतना ही कर सकते हो। आपके प्रिंसिपल है कि मैं ऐसा हूँ तो ऐसा हूँ, मैं ये कभी नहीं करूँगा तो मैं कभी नहीं कर सकता, तो ये चीज़ें आपके लिए है, ठीक है। ये मैं देख रही हूँ, आप वैसे ही उसको फॉलो करोगे जो आपके अंदर है। अपनी सुनना ये बात ये, ये ज़्यादा अच्छा है एज़ कंपेयर टू आप बाहर लोगों की सुन रहे हो, ठीक है। वो आपको थोड़ा सा, अ, और कंफ्यूज कर देंगे, डायरेक्शन आपको नहीं देने के बजाय और कंफ्यूज कर देंगे कि आपके लिए क्या सही है, ठीक है। डिसीजन आपको आपके अंदर से ही लेना है। ये देखते हैं मैसेज किसी का आ सकता है आपको मैसेज यहाँ पर। प्रिविलेज लेडी, यार अपने आप को ऐसे ही देखना है और कुछ नहीं। कोर्टशिप, ओके, किसी के साथ आपका अच्छा रिलेशनशिप बनने वाला है, ठीक है, रिश्ता बनने वाला है। यहाँ पे कोई पर्सन आपके साथ प्रपोज कर सकता है, आपको रिलेशनशिप में आना चाहेगा आपके साथ, ठीक है, आपसे बात करेगा वो। मैसेज आपको किसी का आ सकता है यहाँ पे, ठीक है, इंपॉर्टेंट मैसेज हो सकता है ये कोई, आ, ये जॉब लेटर भी हो सकता है, किसी पर्सन का मैसेज हो सकता है। प्रिविलेज लेडी, देखो लेडीज़ अगर आप देख रहे हो तो अपनी वर्थ समझो, ठीक। इससे ज़्यादा तो ये मेरे प्रिंसिपल है, इससे ज़्यादा मैं झुकने वाली नहीं हूँ। मतलब मेरे लिए आपको ये करना पड़ेगा तभी मेरे साथ रहो, नहीं तो बाय बाय टाटा, ठीक है। यहाँ पे ये, और मेरे से अगर आपको ये मिल रही है यार प्लीज़ इसे खोना नहीं यार, रिस्पेक्ट करना अपनी, अपने पार्टनर की, अपने वुमेन की, ठीक है। वो मिल रही है कहीं ना कहीं उन्होंने ये समझा है कि आप हो जो उन्हें संभाल सकते हो। वो अगर ऐसे ही हो कि आप आपके पास आ रही, मतलब वो आपके लाइफ में वो आप पे बहुत ट्रस्ट करती है, प्लीज़ उनका ट्रस्ट कभी मत तोड़ना, उनको धोखा कभी मत देना, ठीक है। एंड वुमेन पावर को तो आप जानते ही हो, ठीक है। तो यार बस वही है कि उस, उसकी वर्थ समझोगे ना तो कभी छोड़ के नहीं जाएगी। एक औरत जब किसी इंसान के जीवन में आती ना, वो अगर किसी से प्यार करती है तो वो, वो कुछ नहीं देखती, वो सिर्फ प्यार करती है और वो उससे सिर्फ क्या बदले में और कुछ नहीं चाहती, लव एंड रिस्पेक्ट। अगर आप उनको वो दे दोगे ना लव एंड रिस्पेक्ट, तो उनको और कुछ नहीं चाहिए, वो सब कुछ करेंगे। वो न जाने, कहते हैं ना, एक, एक औरत के हाथ में बहुत पावर होती है, वो किसी आदमी को कहाँ से कहाँ पहुँचा दे और कहाँ से कहाँ पहुँचा दे, ठीक है। तो प्लीज़ उस पर्सन, उस पर्सन की अगर आपके लाइफ में कोई वुमेन आ रही, प्लीज़ रिस्पेक्ट, ठीक। आइए देखते हैं आ, और कोई मैसेज जो आपके लिए है, कोई मैसेज भी आपको कंफ्यूज कर सकता है, ठीक है। यहाँ पर हो सकता है आप में से काफ़ी लोग पार्टनर को लेके डिसीजन नहीं ले पा रहे, ये भी मुझे नज़र आ रहा है। देखिए एक जो प्रिविलेज लेडी रहती है ना यहाँ पे, ये बहुत स्ट्रॉन्ग वुमेन, वो अपने प्रिंसिपल से कभी नहीं झुकेगी। अगर आप उन्हें अच्छा डील नहीं करो ना, कोई बात नहीं, वो टाटा बाय बाय करके चल देंगी। तो प्लीज़ आप यार उनकी रिस्पेक्ट करना। ये एक मैसेज मिल रहा है तो मैं ये दूँगी ज़रूर। ये सिर्फ स्ट्रॉन्ग लेडी कर सकती है और स्ट्रॉन्ग लेडी को हैंडल करना हर, हर मैन नहीं कर सकता, हैंडल उसको हर मैन नहीं कर सकता, ठीक है। पर मैं इतना बता दूँ, प्यार बहुत करेगी, ठीक है। और चाहते हो तो आप चाहते हो कि कोई पर्सन ऐसा आए जो आपसे प्यार करे ऑब्वियसली, और पार्टनर क्यों चाहेगा इंसान कोई लाइफ में, समझे, अंडरस्टैंड करे, ट्रस्ट करे, ये चीज़ें आपको मिल रही है, ठीक है। हम्म, बाकी सब सही है। <laughs> चलिए, तो ये थी आपकी रीडिंग। अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा और प्लीज़ काइंड रहिएगा, ठीक है। लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.